सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel veterinary study को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और ऑल ऑप्शन को क्लिक कर लीजिए सभी तरह की इन्फॉर्मेशन पाने के लिए।
नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel veterinary study में। और दोस्तों आज हम जो है Veterinary से रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन से स्टडी से रिलेटेड, जो Veterinary के अंदर जितनी भी स्टडी है, यानी कि अलग अलग जितनी भी स्टडी है, जैसे कि त्वचा है, पशु शरीर रचना है, उनके अंग है, जितनी भी सारी स्टडी है, उनके जो भाग है उनको क्या क्या कहते हैं, उसके संबंधित इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो आज हम इस वीडियो में पूरे देखेंगे। बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वीडियो को पूरा जरूर विजिट करना और अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना। तो साथियों अपना फर्स्ट क्वेश्चन है कि पशु शरीर की संरचनाओं का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है, यानी कि जो पशु शरीर संरचना है उसका स्ट्रक्चर है, उसका अध्ययन जो स्टडी है किस शाखा में किया जाता है, किस ब्रांच में किया जाता है, ये किसके अंदर आता है, इसकी जो स्टडी होती है उसको हम क्या कहते हैं। ये साथियों जो है lsa वालों के लिए जो lsa की तैयारी कर रहे हैं, उसके अलावा ahdp first year and second year जिनके भी रनिंग में चल रही है उनके लिए भी ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो साथियों सबसे पहले है कि vet anatomy, vet physiology, vet gynaecology और वेट सर्जरी। तो जो पशु शरीर के जितनी भी संरचना है उनका अध्ययन जो है Veterinary anatomy में किया जाता है। किसमें? पशु शरीर रचना विज्ञान जिसको हम बोलते हैं Veterinary anatomy में किया जाता है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि त्वचा का अध्ययन कहलाता है। जो स्किन है उसके हम स्टडी करते हैं तो वो क्या कहलाती है? त्वचा का अध्ययन। ठीक है साथियों, क्या? त्वचा का अध्ययन। तो ऑप्शन है अपना डर्मेटोलॉजी, ट्राइकोलॉजी, ओडोंटोलॉजी और एम्ब्रियोलॉजी। तो इसका राइट आंसर है वो है डर्मेटोलॉजी। ठीक है साथियों, क्या है? डर्मेटोलॉजी, त्वचा का अध्ययन डर्मेटोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि पेशियों का अध्ययन कहलाता है, यानी कि जितने भी मांसपेशियां हैं उनका अध्ययन, उसकी स्टडी क्या कहलाती है? पेशियों का अध्ययन। तो अपने ऑप्शन है हेमेटोलॉजी, मायोलॉजी, कार्डियोलॉजी या फिर इथोलॉजी। तो पेशियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो साथियों पेशियों का अध्ययन जो है मायोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? मायोलॉजी। ये साथियों जितने भी मैं आपको 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो 100% हर एग्जाम में पूछे जाते हैं Veterinary के।
अगला है स्तन ग्रंथियों का अध्ययन कहलाता है। ठीक है साथियों, जितने भी स्तन ग्रंथियाँ है जो थन होते हैं उनका अध्ययन, जितने भी स्तन ग्रंथियाँ हैं उनका अध्ययन क्या कहलाता है? तो ऑप्शन है अपने एंजियोलॉजी, हिस्टोलॉजी, मास्टोलॉजी और न्यूरोलॉजी। तो साथियों राइट आंसर है आपका मास्टोलॉजी, यानी कि मास्टाइटिस जो बीमारी होती है उसके नाम से हम देख सकते हैं कि मास्टोलॉजी वो क्या कहलाता है, स्तन ग्रंथियों का अध्ययन मास्टोलॉजी कहलाता है। अगला क्वेश्चन है कि फेफड़ों की सूजन कहलाती है। जो फेफड़े जो है अपने लंग्स है उसमें अगर इन्फ्लामेशन हो जाता है, सूजन हो जाती है तो वो क्या कहलाता है उसका? तो राइट आंसर है अपना ऑप्शन देखते हैं कि न्यूमोनिया, प्लूरिसी, इम्पेमिया या फिर नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो फेफड़ों की सूजन क्या कहलाती है? न्यूमोनिया। हम कहते हैं कि पशु को न्यूमोनिया हो गया तो उसमें क्या होता है कि फेफड़ों के में सूजन आ जाती है जिससे न्यूमोनिया हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि अंतःस्रावी ग्रंथियों का अध्ययन क्या कहलाता है, यानी कि अंतःस्रावी यानी कि शरीर के अंदर जितने भी स्राव होता है वो क्या कहलाता है, अंतःस्रावी ग्रंथियों का अध्ययन क्या कहलाता है। तो अपने ऑप्शन है एंजियोलॉजी, हेमेटोलॉजी, एंडोक्राइनोलॉजी या फिर राइनोलॉजी। तो अपना राइट क्वेश्चन है एंडोक्राइनोलॉजी, यानी कि एंडो यानी कि अंत और क्राइनोलॉजी यानी कि उनका स्राव होना। तो राइट आंसर है अपना एंडोक्राइनोलॉजी कहलाता है अंतःस्रावी ग्रंथियों का अध्ययन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आंतरिक विसरल अंगों का अध्ययन क्या कहलाता है, यानी कि शरीर के अंदर जितने भी अंग है उनका अध्ययन क्या कहलाता है, आंतरिक विसरल अंगों का अध्ययन क्या कहलाता है। तो ऑप्शन है अपने मायोलॉजी, स्पेग्नोलॉजी, ट्राइकोलॉजी या फिर नन, यानी कि कोई नहीं। तो राइट आंसर है अपना स्पेग्नोलॉजी जो है अपना राइट आंसर है स्पेग्नोलॉजी, आंतरिक अंगों का अध्ययन कहलाता है स्पेग्नोलॉजी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है कि जोड़ों का अध्ययन क्या कहलाता है, जो जॉइंट्स जितने भी है जोड़, ठीक है दोस्तों, क्या जॉइंट्स जितने भी है उनका अध्ययन क्या कहलाता है। तो ऑप्शन है अपने आर्थ्रोलॉजी, सेंडेस्मोलॉजी, ऑस्टियोलॉजी या फिर ए एंड बी दोनों। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए एंड बी, यानी कि इसमें हम दो कहते हैं, इसमें आर्थ्रोलॉजी या फिर सिंडेस्मोलॉजी दोनों ही इसके ही आंसर है। इन दोनों में से आप कोई भी एक कर सकते हैं अगर ऑप्शन आते हैं तो। तो जोड़ों का अध्ययन क्या कहलाता है, आर्थ्रोलॉजी या फिर सेंडेस्मोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊतकों का अध्ययन क्या कहलाता है, जितने भी ऊतक है, टिश्यूज है, तो उनका जो अध्ययन है वो क्या कहलाता है। तो वो कहलाता है दोस्तों अपना ऑप्शन है साइटोलॉजी, हिस्टोलॉजी, न्यूरोलॉजी या फिर हेपेटोलॉजी। तो राइट आंसर है अपना हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी ऊतकों का अध्ययन कहलाता है, स्टडी ऑफ टिश्यूज।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि नर जनन तंत्र का अध्ययन क्या कहलाता है। जो नर जनन तंत्र है, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, तो उसको हम क्या कहते हैं? तो अपना ऑप्शन है गायनेकोलॉजी, एंड्रोलॉजी, मास्टोलॉजी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर है इसका एंड्रोलॉजी। नर जनन तंत्र को हम एंड्रोलॉजी कहते हैं, इसका अध्ययन जो है एंड्रोलॉजी कहलाता है। और जो मादा जनन तंत्र होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, उसके अध्ययन को हम गायनेकोलॉजी कहते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोनों ही, गायनेकोलॉजी फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और एंड्रोलॉजी मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का स्टडी करना। और मास्टोलॉजी मैंने अभी आपको बताया है स्तन ग्रंथियों का अध्ययन करना। तो साथियों ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अगर अच्छा लगा हो, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद एंड thanks for watching.